हाई गाईज मेरा नाम है साहिल खना और स्वागत आपका आज की वीडियो के अंदर आज हम बात करेंगे experiential marketing के बारे में experiential marketing का मतलब अगर आप business करते हो कोई भी experience का spa करते हो, massage करते हो या फिर संधीर महिश्वरी जी ने अपने मॉल्स के अंदर कुछ 3D गेम वाला सीन होता है, बहुत सारी चीज़े होती है, अगर आपका उसके regarding कोई भी business है, तो हम उसकी marketing कैसे कर सकते हैं, मैं इन सबको इखटा club इसलिए कर रहा हूँ, क्योंकि ये सारे के सारे एक तरीके सही कि इन सबकी market होने वाली है, और ये जो marketing करने का तरीका है, इसको कहते हैं experiential marketing, इस चीज़ की marketing करना शायद सबसे असान है, मेरी नज़रों के अंदर, आपको व्या करना है, आपको सिर्फ अपने customers की वीडियो बनानी है, वो जो experience कर रहे हैं, वो जैसे excited हो रहे हैं, या फिर आपका कोई experience है, जहां पर बैटके रोते हैं, मातम मना तो कुछ भी करते हैं, मतलब, कोई भी experience कर रहे हैं, तो आपको उसको capture करना है, उनकी real emotions दिखने चाहिए, आपको वो वीडियो बना के, आपक अच्छा experience capture किया होगा, तो हम उसको facebook पे market करेगे, facebook पे अपने को almost 40-50 पैसा पर cost आने वाली experience की, अब experience वानके चलते हैं, मेरा एक mall के अंदर experience है, तो एक 1000 km दूर से मेरे पास कोई experience लेने नहीं आने वाला, जहां मेरा mall है, शायद उसके 5-7 km radius के अंदर ही लोग जो होगे, वो मेरा experience लेने के लिए आएगे, तो मैं अगर ad चलाने वाला हूँ, पैसा कर्च करने वाला हूँ, तो उन्हीं लोगों को दिखाते हैं, जो की सिर्फ उसी area के अंदर रहते हैं, तो मेरी targeting क्या रहेगी, जो मेरा office की location है, उसके 5-7-8 km, 8 km बहुत जादा बोल गया, maximum 5 km radius के अंदर है, और अगर आपको interest भरना है, तो interest आप अपने business का भर सकते हो, जो भी आपका business है, उसकी category के regarding, आप interest भर सकते हो, अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे वो लोग, आसपास वाले लोग देखेगे, कि भाई, यहाँ पे small के अंदर ये चीज शुरू हुई है, मैं भी करा सकता हूँ, मान के चलते हैं, आप massage देते हो, तो massage हर लोगों के लिए नहीं होती है, तो अगर हम दिखा रहे हैं, लड़कों को लड़की massage दे रही है, और हमने उसकी video मना रखी है, तो हम वो लड़कों को दिखाएगे, लड़कीों को नहीं दिखाएगे, क्योंकि शायद वो हमारी उस video की target audience नहीं है, तो हमको थोड़ा सा उस चीज़ का पर दिहान रखना पड़ेगा, अब क्या होगा वो बंदा देखेगा, एड दिखी, उसको दिखा, ओ भाई सही है, अब वो action तो लेगा, उन में से कुछ पसंड action लेगे, कुछ लोग share भी करेगी, औ और Facebook भी हमारी खुद की video promote करेगा, साथ के साथ में YouTube पर भी इसी video को दालेगे और इसी तरीके से market करेगे, related channels के अंदर, जैसे कि मैं massage ही दे रहा हूँ, तो मैं ऐसे channels पकड़ूँगा, जिन पर ऐसी audience आती है, जिनको massage लेना पसंद है, वहाँ पर again मैं targeting करूँगा, अपने business की location के 5 km radius के अंदर, अब वहाँ से YouTube भी मेरी video promote कर रहा है, Facebook भी कर रहा है, ultimately मेरा product viral हो जाएगा, अब ये बात हुई है, खाली अगर हम local area के अंदर market कर रहे, अगर हम जो संदीव महिश्वरी जी ने बात करी, कि हम एक village experience देगे, अंग्रेज आते है हमारे देश के अंदर, आज मैल देखने के लिए, हम उनको village experience भी देगे, कि भाई 500 डॉलर की ticket लो, हम आपको ये फलाना village गुमाएगे, यहाँ पे आपको खाना के लाएगे, यहाँ पे आपको ये बनाना सिखाएगे, चकली वकली करेगे, basically internationally ये चीज बहुत ज़्यादा चलती है, मेरे कुछ friends है जो कि कहीं कहीं जगा पे गए थे, उन्होंने क्या देखा, महाँ पे एक glass का बहुत ज़्यादा काम होता है, तो वो आपको glass के अंदर zoomer बनाना सिखाते है, glass की चीजे बनाना सिखाते है, भट्टी के अंदर से निकाल के आप खुद बनाते हैं, आपने सुना होगा pottery वाला मटके बनाने वाला, तो आपको कुछ amount देना है, हम पड़े लिखे लोग मटका बनाना बड़ी चीज नहीं समझते, पर हम 500 रुबे देते हैं वो experience के लिए जाके हम सीखते हैं मटका कैसे बनाना है, तो हम पड़े लिखे अगर ऐसा करते हैं, तो जो भार के अंग्रेज आर इंदर एड चलाएगे, अब interest ढूंडना है, यहाँ पर बहुत खतरनाक चीज है, मुझे ऐसे interest वाले लोग चाहिए, जो कि travel करना पसंद करते हैं, और वहाँ पर उनको market करना है, अपनी वीडियो के अंदर में लिखना है, come to India, इंडिया आओ, और यह वाले magic types लोग, आपक कोई दोस्कों से इंडिया जा रहा होगा, तो उसको जरूर कहें के भाई, यह जरूर करी हो, बस वहाँ से हमारे पस international line डाने लग गए, अब सिर्फ मैं social media की बात कर रहा हूँ, Google searches के उपर आते हैं, अब Google searches करना, जब भी हम किसी country में जाने का plan करते हैं, तो हम पहले research करते ह बहुत सारे लोग entries में नहीं गुमते, तो आप कहीं पर भी जाते हो, सबसे पहले plan करते हो, मैं कहां रुकूंगा, कहां गुमूंगा, पहले दिन कहां जाओंगा, दूसरे दिन कहां जाओंगा, आप पूरा research करते हो, तो जब वो research कर रहा है, अगर हम उसको search ad दिखा दे त अब यह hotel की बात नहीं कर रहा, अगर उसने search मारा, best spa, best salon, या फिर dash, जो भी आप service दे रहे हो, best dash, तो वो ad पे click करके आपके बास आएगा, वहां से आपके बास organic traffic आएगा, जिन लोगों को आपकी product की जुरत है, तो यहां पर अपने को थोड़ी सी keyword research करनी पड़ेगी, यह चानना है कि असली में दुनिया क्या search मारती है, अगर मैं यही village वाला scene कर रहा हूँ, मतलब मैं experience बेच रहा हूँ, तो मुझे search मार के देखना है, लोग search क्या मारते है, अगर उनको यह वाला product बेचना पड़ेगा मेरको तो मैं search मारूंगा experience in India, तो अगर experience in India लोग search मारते ह तो मेरी ad आएगे, लोग उससे click करके आएगे, पर ऐसा भी हो सकता है कि ऐसा experience देते है, जिसकी कोई searches ही नहीं है, लोग search ही नहीं मारते, तो मतलब लोगों को पता नहीं है, awareness नहीं है, अगर awareness नहीं है, तो social media आपके बास खाली option है, आप सिर्फ social media पर market कर सकते हो, मतलब facebook के साथ में, मैं instagram भी कह रहा था, facebook instagram साथ साथ चलता है, अगर आप add चलाती हो, facebook instagram पर साथ साथ चलती है, यहाँ पर मैंने थोड़ी सी research करी तो मुझे पता रहागा, जो experience वाली दुनिया है, यहाँ पर लोग धंसे काम नहीं कर रहे है, तो यहाँ पर हम SEO भी कर सकते हैं, और ब images पता होने चाहिए, वहाँ आपकी videos होनी चाहिए, कि क्या-क्या चीजे होगी, वहाँ पर photos भी होनी चाहिए, बस एक चीज का हमको ध्यान रखना है, हम जितना पैसा charge कर रहे हैं, अगर उसको उस level का quality experience दे दिया, तो भाई word of mouth से अपने आपी brand बना देगा हमको, example लेके च आओगे तो दो लाख रूपे का मिलेगा, अब उनके centers मने बड़े हैं, centers के अंदर free है, आप जाओ, अपने booking कर रहा हो, और वहाँ जाके free में massage लो, body massage, और आपको 15-20 दिन का session free मिलेगा, और आपको पुरा-पुरा अपनी body के अंदर transformation पता लगेगा, अब ये basically क्या करना च आप आते हो, product को test करते हो, 20-25 दिन regularly, free में, उसके वेज़ से आपको experience मिलता है, कि ये product मेरे ले चलेगा, या फिर नहीं चलेगा, अगर मुझे अच्छा लगता है, तो मैं ले लेता हूँ, तो मैंने उनसे पूछा, कि कितना percent conversion आता है, 40% conversion आता है, उनका ऐसा कहना था, तो 40% लोग तो पहले starting के अंदर ही, हफ्ते दो हफ्ते के अंदर ही ले लेते है, product को test करने के बाद, और कुछ लोग 20-30% ऐसे होते हैं, जो effort नहीं कर सकते, तो वो यहाँ पे लेते हैं, कुछ time के बाद वो पैसा कहीं से कठा करके, loan की उपर machine ले लेते हैं, और कुछ लोग जि शेयर करते हैं, क्योंट में बताना वीडियो कैसे लगी, बाई, गुद नाइट शबा के ले खुदा आफिस, गुद मॉर्निंग और अफ्टून जब यह आप वीडियो को देख रहे हैं,